हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। स्वागत है आप सभी के एक और नए वीडियो में। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर तेरह ट्रेड दो दो हज़ार रुपये से लगा रखी है अप डायरेक्शन में और सारी ट्रेड मेरी यहाँ पर विन हो रही है। टोटल मैंने छब्बीस हज़ार की इन्वेस्टिंग की है और मुझे यहाँ से बाईस हज़ार का प्रॉफिट मिलने वाला है। कुछ ही टाइम रह गया है और आप देख सकते हो सारी ट्रेड मेरी यहाँ पर विन हो चुकी है आप सभी के सामने। strategy लगाई हुई है मैंने आपके लिए, ये काफ़ी अच्छे से वर्क करती है। मैंने यूज़ किया है डाउन चेन चैनल का, जिग जैग का और पैराबोलिक का, तीनों के कॉम्बिनेशन से ये strategy बनी है और आप सभी के सामने मैंने यहाँ पर तेरह ट्रेड विन कर कर दिखाई है आपको इसके बेस पर। आप भी इसी तरह से इसके बेस पर प्रॉफिट कमाने वाले हो। तो क्या strategy है, आपको इसके बेस पर किस तरह से ट्रेड करना है, मैं आपको सारी बातें इसी वीडियो में बताऊंगा आप सभी के सामने। क्या क्या इनके पीरियड रहने वाले हैं पहले मैं वो कवर करता हूँ। सबसे पहले आपको देख लेना है जो आपका चार्ट टाइम होगा वो होना चाहिए एक मिनट का। यहाँ पर आप देख सकते हो पाँच सेकंड भी है, पंद्रह सेकंड भी है, लेकिन मैंने यहाँ पर इसको एक मिनट पर रखा है। ठीक है, एक मिनट काफ़ी अच्छा रहेगा आप सभी के लिए, ज़्यादा टाइम भी नहीं लेगा और ज़्यादा जल्दी भी नहीं होगा। ठीक है, उसके बाद जो आपकी डायरेक्शन होने वाली है ट्रेड लगाने की वो भी एक मिनट होने वाली है। अब यहाँ पर आप दो मिनट पाँच मिनट की भी कर सकते हो, लेकिन मेरी मानो जितने मिनट का आप ट्रेड लगाते हो उतने मिनट का ही आपका चार्ट होना चाहिए। ठीक है, ये दोनों क्लियर कर लें अपना। उसके बाद जो अपनी कैंडल होने वाली है वो होंगी जापानीज कैंडलस्टिक। जापानीज कैंडलस्टिक को आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जाना पड़ेगा टेक्निकल एनालिसिस वाले बटन पर। यहाँ पर आपको क्लिक कर कर इंडिकेटर्स में मिल जाएंगे तीनों के तीनों। ठीक है, पहला क्या है डाउन चेन, दूसरा जिग जैग, तीसरा पैराबोलिक। मैं इनको सबको रिमूव करता हूँ। आप देख सकते हो मेरा चार्ट यहाँ पर क्लियर है। उसके बाद सबसे पहले आपको लेना है डाउन चेन चैनल। ठीक है, ये आपको नीचे मिलेगा इंडिकेटर्स में ही डाउन चेन चैनल। इसके पीरियड आपको पंद्रह कर देने हैं। ठीक है, फिफ्टीन आप इसके पीरियड करने वाले हो और इसको अपने चार्ट पर अप्लाई कर दें। ये आप देख सकते हो पंद्रह पीरियड के साथ ये हमारे चार्ट पर लग चुका है। उसके बाद आपको ऐड करना है पैराबोलिक, ये भी आपका डिफॉल्ट होगा जीरो पॉइंट जीरो टू। और फिर उसके बाद आपको लेना है यहाँ पर जिग जैग, जिग जैग भी आपका डिफॉल्ट होगा, डेप्थ होगी दस और डेविनेशन होगी पाँच। ठीक है, इस तरह से आप इन तीनों को लगा लोगे अपने चार्ट पर। अब ट्रेड किस हिसाब से मिलने वाले हैं आपको मैं बता देता हूँ क्या होगा। यहाँ पर भी देखिए काफ़ी अच्छी कंफर्मेशन है, क्योंकि मार्केट में आप देख सकते हो जैसे ही जिग जैग अपना नीचे के साइड कंफर्म बनाता है, पहले जिग जैग को समझते हैं। जिग जैग जैसे ही अपना पॉइंट ऑफ करता है और ऊपर के साइड मूव करता है, मैं आपको अप डायरेक्शन का बता रहा हूँ किस तरह से आपको अप डायरेक्शन का ट्रेड करना है। जिग जैग नीचे आकर ऊपर जाने लगे, ये आप देख लेना, एक पॉइंट बनाकर वहां से ऊपर जाए और उसी टाइम पर डाउन चेन चैनल की नीचे वाली जो ये ब्लू लाइन है इसको मार्केट टच कर दे, कैंडल इसको टच कर दे। दो कंफर्मेशन ये हो चुकी है। तीसरा क्या होगा, पैराबोलिक डॉट्स आप देखोगे वो कैंडल्स के नीचे बनना चालू कर दे। ठीक है, ये आप देख सकते हो यहाँ पर पैराबोलिक डॉट्स नीचे बनना स्टार्ट कर दिए थे अपना। और मार्केट पर आप क्या करोगे, एक मिनट का ही अप डायरेक्शन का ट्रेड लगा दोगे। आप देख सकते हो यहाँ पर मल्टीपल ट्रेड्स हमारी विन हो जाती, सारी कैंडल्स यहाँ पर ग्रीन आई है। उसी तरह से हम डाउन का समझते हैं। यहाँ पर आप देखिए कितनी अच्छी कंफर्मेशन है और मार्केट ने यहाँ पर देखिए जिगजैग का पॉइंट एंड हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर डाउन चेन चैनल की ग्रीन वाली लाइन को मार्केट ने टच किया है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये अपर लाइन है, ये मिड लाइन है, ये लोअर लाइन है, ठीक है। लोअर लाइन को मार्केट ने टच किया था, आपने अप डायरेक्शन में ट्रेड किया। अब यहाँ पर अपर लाइन को मार्केट ने टच किया है और आपको यहाँ पर डाउन का ट्रेड मिला है। लेकिन मेरी मानो तो पैराबोलिक के डॉट्स भी देख लो, अभी यहाँ पर पैराबोलिक के डॉट्स नीचे बन रहे थे, आपको यहाँ पर जाकर पैराबोलिक के डॉट ऊपर के साइड दिखे थे, आप यहाँ पर भी कंफर्मेशन लेकर डाउन का ट्रेड लगा देते। और हम अच्छे से समझते हैं जहाँ पर ये सब कुछ क्लियर हुआ हो अपना। यहाँ पर आप सभी के सामने ऐसा पॉइंट बना था, आप देख सकते हो डाउन डायरेक्शन का ट्रेड किस तरह से लिया हमने। यहाँ पर पहले हमने देखा डाउन चेन चैनल की अपर लाइन को मार्केट टच करे, जिगजैग अपना नीचे के साइड बनने लगे और पैराबोलिक के डॉट हमें ऊपर के साइड देखने के लिए मिले। जैसे ही तीनों कंफर्मेशन क्लियर हो आपको डाउन का ट्रेड लगाना है और इसी तरह से नीचे के साइड जिगजैग बनकर ऊपर जाने लगे, ब्लू लाइन डाउन चेन वाली को मार्केट टच कर कर ऊपर जाने लगे, ठीक है, और पैराबोलिक के डॉट्स नीचे के साइड बनने लगे। आप यहाँ पर भी अप डायरेक्शन में ट्रेड लगाकर अपना विन कर लेते हैं। इसी तरह से आप इसके बेस पर अप एंड डाउन के ट्रेड लगाने वाले हो। मैंने आपको यहाँ पर ट्रेड्स लगाकर भी दिखाए, मैंने आपके सामने प्रॉफिट भी किया है। आप देख सकते हो आज मैंने इसी के बेस पर प्रॉफिट किया है, तेरह ट्रेड्स मैंने लगाए हैं, टोटल मेरी ट्रेड्स यहाँ पर विन है, ठीक है। इस तरह से आप भी अपना प्रॉफिट निकालने वाले हो और इंडेक्स पर ये अच्छे से वर्क करती है, इंडेक्स को आप ज़रूर यूज़ करें। लाइव मार्केट में थोड़ी कम काम करेगी लेकिन करेगी ज़रूर। ओटीसी पर भी वर्क करेगी ये strategy काफ़ी अच्छे से। और आपको मैं बताता हूँ, आपको इसे इंडेक्स पर ज़्यादा यूज़ करना है, जो आपके पास इंडेक्स होते हैं शुरू में, और इनका रिटर्न भी अच्छा होता है आपके लिए। ये इन पर अच्छे से वर्क करेगी और आपको प्रॉफिट कर कर देगी, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या देखने को मिला, अभी मार्केट ने ऊपर के साइड टच नहीं किया, पैराबोलिक डॉट्स नीचे के साइड भी ऊपर के साइड भी। यहाँ पर आपका एरर है, यहाँ पर आप ट्रेड नहीं लोगे, ठीक है। और यहाँ पर हमें कंफर्मेशन मिल रही थी और इस तरह से हमने डाउन का ट्रेड लगाया और अप का ट्रेड लगाया। तो उम्मीद है इस strategy के बेस पर आपको किस तरह से ट्रेडिंग करनी है आप समझ गए होंगे। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर आप नए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ अगर आप मेरे सिग्नल्स को कॉपी पेस्ट करना चाहते हो तो मेरे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर आपको डेली आठ से दस श्योर शॉट सिग्नल प्रोवाइड कराता हूं, जिनको फॉलो कर कर आप भी प्रॉफिटेबल बन सकते हो। कॉन्टैक्ट करने के लिए मेरी टेलीग्राम आईडी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, उस पर क्लिक कर कर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो और आप भी वीआईपी ज्वाइन कर कर मेरे सिग्नल्स कॉपी पेस्ट कर कर प्रॉफिट कमाने वाले हो। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.